हेलो बॉयज़ एंड गर्ल्स, आप लोग कैसे हो? The strongest supreme system के पिछले एपिसोड में देखा था कि हमको यहाँ पे वॉर के पीछे का जो मास्टरमाइंड है उसको दिखाया जाता है, पर जो मैन कैरेक्टर उनको यहाँ पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता और उसको यहाँ पे बहुत सारी बकवास बातें सुनाने लगते हैं। और फिर बाद में जाके जो मैन कैरेक्टर सबके सामने होली ड्रैगन रूइंस को दिखाता है और वो देखने के बाद सारे लोग शॉक्ड हो जाते हैं। और अब आगे तो वो देखने के बाद जो लुशावन होती है वो कहती है तो यहाँ पे सच में होली ड्रैगन रूइंस है और वो तो यहाँ पे ह्यूमन ओल्ड एम्परर ने तो रिफाइन नहीं किया था। पर वो सुनने के बाद जो यहाँ पे एम्परर को कुछ भी समझ नहीं आता और कहते कि यहाँ पे एग्जैक्टली होली ड्रैगन रूइंस क्या है। तो वो सुनने के बाद जो लुशावन होती है वो कहती है कुछ ऐसी चीजें जिसके लिए तुमको तुम्हारे ब्लड का सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। दूसरी साइड जो यहाँ पे लड़की होती है अपने मन में सोचती है कि ऐसा कैसे हो सकता है कि मैं यहाँ पे Xiao Tian के खिलाफ यहाँ पे कोई प्लॉटिंग कर रही हूँ, कितनी बुलशिट बात है। और कहती कि व्हाट द हेल यहाँ पे क्या चल रहा है और उसके पास होली ड्रैगन रूइंस कहाँ से आए। और मैं यहाँ पे रिकॉर्ड की बात करूँ तो यहाँ पे वॉर ऑफ फर्नेस और होली ड्रैगन रूइंस वो यहाँ पे ह्यूमन एम्परर ने पर्सनली रिफाइन किया था। पर अभी जो यहाँ पे होली ड्रैगन रूइंस है वो अपनी जगह पे, तो यहाँ पे कहाँ से Xiao Tian के हाथों में एक दूसरा होली ड्रैगन रूइंस आया और फिर यहाँ पे पीछे से लिटिल फिश आती है और कहती कि डैडी जो हमारी बात थी मैंने उसको खत्म कर ली है। और फिर बाद में जो लॉन्ग क्वीन है वो भी आ जाता है और कहता है यहाँ पे जो टेरिटरी वो यहाँ पे गार्ड की जाती थी ओल्ड डीमन एम्परर के द्वारा और उन्होंने यहाँ पे अपने लाइफ का सेक्रीफाइस किया है। और उसको देखने के बाद जो लूशन एकदम शॉक्ड हो जाती है, अपने मन में कहती है कि व्हाट द हेल यहाँ पे क्या चल रहा है। और यहाँ पे एम्परर अपने मन में कहती है मुझे नहीं पता था कि यहाँ पे जो स्पिरिट है सच में ह्यूमन में भी ट्रांसफर हो सकती है। पर यहाँ पे जो लड़की एकदम डेविल से स्माइल देते हुए कहती है कि तुमने यहाँ पे काफी ज्यादा अच्छा काम किया और Xiao Tian तूने मेरी बहुत ज्यादा मदद कर दी है और तुमने यहाँ पे बहुत ज्यादा टाइम बचा लिया है। और फिर अपनी जो पावर इसको रिलीज करते हुए कहती है कि मुझे फटाफट से होली ड्रैगन से मुझे दे दो और मैं तुमको यहाँ पे छोड़ दूंगी। और यहाँ पे मैन के अटैक कर देती है। और यहाँ पे जो उसकी पावर है मतलब बहुत ज्यादा होती है और यहाँ पे दूसरे लोगों की बहुत ज्यादा परेशानी होती है। और फिर यहाँ पे आसमान में एक बहुत बड़ा पोर्टल ओपन हो जाता है। और उसको देखते हुए यहाँ लुशावियन की जो सर्वेंट होती है वो कहती है कि माय लॉर्ड यहाँ पे जो प्रिंस है वो यहाँ पे बहुत ज्यादा खतरे में और यहाँ पे जो लड़की है यहाँ पे सेवेंथली दाओ रियलम ऑर्डर में आ चुकी है और जो उसका अटैक पावर बहुत ज्यादा पावरफुल है और मुझे डर है कि यहाँ पे जो प्रिंस है वो उसके सामने बिल्कुल भी नहीं टिक पाएंगे और यहाँ पे साउथ साइड की टेरिटरी वो भी यहाँ पे डिस्ट्रॉय हो जाएगी। अभी आप यहाँ पे रिकवर हो गए हैं तो जाओ और फटाफट यहाँ पे प्रिंस को बचाओ। और दूसरी साइड जो लूशा बहन होती है वो कहते कि हाँ मुझे पता है कि तुम यहाँ पे मेरी मदद करने के लिए आई हो, पर मुझे सब कुछ दिख रहा है और तुमको ऐसा बताने की जरूरत नहीं है। और फिर यहाँ पे एम्प्रेस से कहते तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, क्या हम इसके यहाँ पे मदद करने के लिए जाए। और वो सुनने के बाद जो यहाँ पे एम्प्रेस से काफी ज्यादा गुस्सा हो जाती है और उसको मारते हुए कहती है कि ऑफकोर्स हमें उसकी मदद करने के लिए जाएगी और तुमने उसकी पावर नहीं देखी, इतनी पावर कितनी ज्यादा है और यहाँ पे जो Xiao Tian उसके सामने नहीं टिक पाएगा, क्या मुझे ये सब भी तुमको बताने की जरूरत पड़ेगी। पर दूसरी साइड तो लूशावन होती है वो कहती है कि हाँ ठीक है। और फिर एम्प्रेस होती है वो कहती है कि अगर तुम मेरे पे बातों पे भरोसा नहीं करती तो जब उसको मिलोगी तुम उसको पूछ लेना और तुमको ऐसा कोई रैंडम गेस करने की कोई भी जरूरत नहीं है। वो सुनने के बाद जो लूशियान होती है वो कहती है कि मैं यहाँ पे कोई रैंडम गेस नहीं कर रही पर यहाँ पे जो ब्रदर शाह काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। तो वो सुनने के बाद जो एम्प्रेस होती है वो कहते हैं कि हाँ मुझे पता है, पर उसके सामने वो यहाँ पे सेवेंटी दाऊ रिलम पहुँच चुकी है और वहाँ पे बहुत ज़्यादा पावरफुल है। और फिर यहाँ पे जो एम्प्रेस होती है वो कहते हैं कि फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम यहाँ पे मेरा सपोर्ट करने के लिए आ रही हो या नहीं, पर मैं यहाँ पे शाह को बचाने के लिए पहले जाऊँगी। तो वो सुनने के बाद जो लूशावन होती है वो कहते हैं कि नहीं, मैं भी तुम्हारे पास आ रही हूँ और तुम्हारे पास इतनी इनफ स्ट्रेंथ नहीं है, तुम उसमें मारी जाओगी। तो वो सुनने के बाद जो यहाँ पे एम्प्रेस होती है वो कहती भले मैं यहाँ पे मारी जाऊँगी पर मैं उसका साथ ही मरूँगी। और दूसरी साइड जो यहाँ पे जाऊ होता है वो कहता है कि आफ्टर ऑल जो यहाँ पे मैजेस्टी काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो चुकी है, पर यहाँ पे प्रिंस की वजह से काफ़ी ज़्यादा नॉनसेंस बातें करने लगी है। और फिर यहाँ पे जो लिंग होती है वो कहती है कि डैड क्या आप सच में सोचते हैं कि जो प्रिंस है यहाँ पे एकदम सेफ़ है? और यहाँ पे लुयान होती है वो कहती है तो यहाँ पे लड़की वहाँ पे सेवेंटी रिलम दाव पे और यहाँ पे जो प्रिंस है उसको हेड टू हेड फाइट करने वाले और वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। तो वो सुनने के बाद यहाँ पे झाऊ होता है वो कहता है कि तुमको यहाँ पे कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, जो यहाँ पे प्रिंस एकदम ठीक है। और अपने मन में कहता है कि यहाँ पे जो हेवन और अर्थ की जो पनिशमेंट थी वो भी यहाँ पे प्रिंस के सामने नहीं टिक पाएगी। फ़र्क नहीं पड़ता कि उनका यहाँ पे कौन सा भी रिलम हो, पर यहाँ पे प्रिंस के सामने उनका कुछ भी नहीं हो सकता। और कहता है कि तुमको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है और इनफैक्ट जो यहाँ पे प्रिंस सारे लोगों को यहाँ पे मार देगी। तो वो सुनने के बाद जो लिंग होती है वो कहते हैं कि डैड आप ऐसा क्यों करे? तो वो सुनने के बाद यहाँ पे जाओ होता है वो कहता है क्योंकि मैं यहाँ पे सच जानता हूँ। और बाद में यहाँ पे बहुत ज़्यादा पेनफुल ऐसे मरने वाले हैं और यहाँ पे जो प्रिंस है किसी को भी नहीं छोड़ेंगे। और वो सुनने के बाद लिंग और लुयांग होती है वो कहते हैं कि हाँ प्रिंस यहाँ पे बहुत ज़्यादा पावरफुल है। और फिर यहाँ पे मार्शल को याद करने लगती है और अपने मन में कहती है वो कैसे अपने आप से सुसाइड कर लिया था। और यहाँ पे जो प्रिंस की पावर है बहुत ज़्यादा ट्रैफ़िक है। और फिर हमको वहाँ से साउथ वेस्टलैंड दिखाया जाता है और उसमें पे बहुत सारा चारों तरफ़ एनर्जी आ गई होती है। और दूसरी साइड जो यहाँ पे दैंगैंग इंपिलर का एम्परर और तांजू पोलन का मास्टर है वो यहाँ पे रिकवर हो जाते हैं और उनके पास भी पूरी एनर्जी आ जाती है। और फिर यहाँ पे जो लड़की होती है वो कहती है कि मुझे यहाँ पे नहीं पता कि यहाँ पे जो सिगरेट ड्रैगन है उसका यहाँ पे क्या ओरिजिन है और उसको यहाँ पे कौन, कौन सा सेक्रीफाइस की ज़रूरत पड़ती है। पर मैंने यहाँ पे मेरा एक गार्डियन डोमिट क्रिएट कर दिया है और अपने मन में कहती है मैं यहाँ पे सेवेंटी लेवल दाव रिलम पे हूँ और मैंने यहाँ पे गार्डियन डोमिट भी क्रिएट कर दिया है और पर और फिर यहाँ पे जो लड़की है उसके पीछे यहाँ पे जो ओल्ड मैन दियांग इम्पिलर का एम्परर और तांजू पजन का मास्टर आ गया होता है। और यहाँ पे जो लड़की होती है वो कहते हैं कि मुझे फटाफट से जो यहाँ पे होली ड्रैगन रूइंस है वो दे दो। अगर यहाँ पे गार्डन डोमेन नहीं होगा तो यहाँ पे जो होली ड्रैगन रूइंस है यहाँ पे डिसअपियर हो जाएगा। और यहाँ पे कहते कि मुझे फटाफट से यहाँ पे दे दो और यहाँ पे बहुत कुछ सुना लगती है। और फिर जो मैनकोट होता है वो कहता है कि है मैं यहाँ पे बिल्कुल भी सुन नहीं पा रहा, यहाँ पे आसपास बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, क्या तुम थोड़ा ज़ोर से बोलोगे कि तुम यहाँ पे क्या कहना चाहती हो? और वो सुनने के बाद यहाँ पे दांगयांग पवेलियन का एम्परर होता है वो कहता है कि माय लॉर्ड आप इतना वेट क्यों कर रहे हो और जाओ उसको फटाफट खत्म कर दो। और वैसे भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा नॉनसेंस बातें कर रहा है।
और यहाँ पे जो लड़की होती है दियांग पवेलियन के एम्परर से कहती है, ये जगह मेरी और मैं यहाँ पे जो बोलूँगी वो होगा, तुमको मुझे सिखाने की कोई भी जरूरत नहीं है। और वो सुनने के बाद यहाँ पे दियांग पवेलियन का एम्परर डर जाता है और कहता है कि माय लॉर्ड मुझे माफ कर दो कि मैं तुमको याद दिला दूं कि तुम यहाँ पे फिजिकल कल्टीवेटर और जो फिजिकल कल्टीवेटर उनकी यहाँ पे उतनी पावर नहीं होती, तो मुझे मेरी पावर यूज करने पे मजबूर मत करो वरना मैं यहाँ पे तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दूंगी और जो तुम्हारी बॉडी वो भी यहाँ पे नहीं मिलेगी। और दूसरी साइड जो तांजू पवेलियन का मास्टर अपने मन में सोचता है कि व्हाट द हेल, यहाँ पे जो ओल्ड वुमन है वो सच में यहाँ पे Xiao Tian को मारने वाली है और भले ही हमारी जो माय लॉर्ड है उनकी पावर बहुत ज़्यादा है पर अभी आगे क्या करेगी। और यहाँ पे जो ओल्ड मैन होता है वो कहता है कि Xiao Tian तुम अपने फेथ को मान लो और वैसे भी तुम अभी फिजिकल कल्टीवेटर हो और वैसे भी तुम फिजिकल कल्टीवेटर में कितने भी हाई रिलन तुम पहुंच जाओ पर तुम उसके सामने टेन ऑर्डर्स टेंथ लेवल के बराबर होगे और ये पूरा वेस्ट होगा। और ये सारी बातें सुनने के बाद जो मैन का दिमाग पूरा घूम जाता है और गुस्सा करते हुए कहता है कि तुम्हारी तो ऐसी के तैसी मैं तुमको बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा और जो अपनी पावर उसको रिलीज करता है। और वो देखने के बाद तांजू पवेलियन के मास्टर और दियांग इम्पीरियल के एम्पर उनका मुंह यहाँ पे हक्का बक्का हो जाता है और जो मैन कैरेक्टर काफी ज्यादा गुस्से में होता है। और वो देख के जो लिटिल फीस होती है वो कहते हैं कि डैडी डैडी आपको यहाँ पे कोई गुस्सा करने की जरूरत नहीं है, आप यहाँ पे शांत हो जाए। और दूसरी साइड जो यहाँ पे लॉन्ग क्विंग होता है मैन के सामने आ जाता है और कहता है कि माय लॉर्ड सो आपको यहाँ पे इतना गुस्सा करने की जरूरत नहीं है, आपको सारी बातें भूल जानी चाहिए और आपको थोड़ा शांत होना चाहिए। और फिर मैनकेट के सामने यहाँ पे चाय रख देता है और यहाँ पे जो लिटिल फिश और यहाँ पे लॉन्ग पिंग अपने मन में सोचते हैं यहाँ पे जो Xiao Tian है कितना ज़्यादा स्कैरी, अगर उसने एक बार यहाँ पे अपनी पावर को रिलीज कर दिया तो मुझे नहीं पता कि यहाँ पे क्या होगा। और यार जो हमारा चैप्टर यहाँ पे खत्म होता है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक गुड बाय और सायोनारा।